Hello friends, welcome to XorRtiCaGaMing। तो आज का इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इंग्लिश चैम्पियनशिप टी ट्वेंटी का match HAMPSHIRE WOMEN versus ESSEX WOMEN के बीच में होने वाला फास्ट टी ट्वेंटी मैच के बारे में। तो ये वीडियो पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एसएल प्लस जीएल के लिए आपको प्लेयर्स का मैं नाम बता दूंगा, कौन सा कौन सा प्लेयर होगा और क्या GrandLeague का स्पेशल टिप्स है। ये मैच देखिए, हैम्पशायर वर्सेस इंग्लैंड का डोमेस्टिक टी ट्वेंटी, ये फर्स्ट टाइम Dream11 पे हो रहा है। इसके पहले कभी नहीं हुआ था, क्योंकि मैं आज लगभग तीन चार साल से वोमेन मैच खेलते आ रहा हूँ डोमेस्टिक पे। आप लोग को पता है, जो लोग पुराने लोग हो मेरे साथ, तो हर एक प्लेयर के बारे में देखिए, इधर उधर बहुत सारा स्टैट्स, बहुत सारा बातें, ये सब होता रहता है। ज़्यादा कुछ सुनना मत, ठीक है। अगर ज़्यादा कुछ सुनोगे तो इस मैच पे अच्छा नहीं कर पाओगे। मैच बहुत ही अच्छा मैच है, बहुत बहुत अच्छा मैच है। और इस मैच को जीतने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। छोटा सा वीडियो बनाऊंगा, ज़्यादा नहीं, बहुत मेहनत लगा है इस मैच का वीडियो बनाने में मुझे। एंड उसके बाद क्या करना है, आपको Telegram चैनल पे ज्वाइन करना है। Telegram चैनल पे बिना ज्वाइन किए ये मैच को मत खेलना, क्योंकि जो फाइनल टीम होगा वो टेलीग्राम पे ही होगा। मैं ये वीडियो पे सिर्फ प्लेयर्स के बारे में बताने वाला हूँ जो कि GrandLeague का प्लेयर्स होगा। एसएल का टीम आपको कहाँ पे मिलेगा, मेरा Telegram चैनल पे। और जीएल का सारे जो टिप्स है वो आपको टेलीग्राम पे नहीं, वो इसी वीडियो पे मिलेगा, तो स्किप मत करना और प्लीज़ लाइक कर देना। तो चलिए चलते हैं मैच के ऊपर बात करने के लिए। सबसे पहले तो मैं टीम लिस्ट आपको दिखा देता हूँ। टीम लिस्ट पे आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। देखिए, ये Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। ये Telegram चैनल पे मैं ऑलरेडी एक बहुत मेहनत करके एक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन में बनाया हूँ, जो मेरे हिसाब से इन दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन होना चाहिए। मैं इलेवन प्लेयर तो नहीं बनाया हूँ, थोड़ा बहुत ऑप्शन रहेगा, मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले देखिए, HAMPSHIRE WOMEN versus ESSEX WOMEN, इन दोनों में से थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम कौन है, HAMPSHIRE WOMEN है, ठीक है। डोमेस्टिक के हिसाब से HAMPSHIRE WOMEN स्ट्रॉन्ग टीम है, बट बदल चीज़ें बदल सकता है अगर एसेक्स के लिए मैडी विलर्स खेलते हैं तो। मैडी विलर्स का एबिलिटी न्यूज़ मेरे पास अभी तक नहीं है, अगर खेलते हैं तो पूरा कहानी बदल जाएगा, तो मैं वो आपको बताऊंगा धीरे धीरे। सबसे पहले HAMPSHIRE WOMEN का सबसे मेन बैट्समैन जो है वो है ए ई चैंडलर, बहुत अच्छा कंसिस्टेंट प्लेयर है। हर एक मैच पे आपको 25 से 30 रन करके देके जाएंगे। देखिए वुमेन मैच टी ट्वेंटी पे 25-30 रन का कम नहीं होता है, क्योंकि कोई बैट्समैन 15-20 रन से ज़्यादा कर ही नहीं पाता है। और इनका आपको 25 से 30 पॉइंट, साथ में एक दो कैच का पॉइंट आपको मिलेगा। मेन बैट्समैन है ई चैंडलर, इनको छोड़ना मत, बहुत अच्छा पिक है। हर एक टीम पे इसको आपको लेना है। अगर 10-11 टीम से जीएल खेल रहे हो, किसी भी एप्लीकेशन पे खेल रहे हो, इनको छोड़ना मत। उसके बाद जो प्लेयर है M Boucher and Sophie Mitchell Moore, इन दोनों में से कोई एक खेलेगी, ठीक है, और जो खेलेगी वो ओपन करेगी, ठीक है। इन दोनों में से मेरा थोड़ा सा डाउट है। देखिए एम बाउचर का थोड़ा सा इंटरनेशनल मैच का इनका एक्सपीरियंस है, मिचेल मोर का एक्सपीरियंस उतना इंटरनेशनल मैच का नहीं है, बट दोनों के दोनों कंसिस्टेंट प्लेयर है। इनका ओपनिंग प्लेयर स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग है हैम्पशायर का, इसीलिए इनका जीतने का चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। हैम्पशायर का ओपनिंग, तो हैम्पशायर का ओपनिंग प्लेयर्स, ये एक जीएल का टिप्स है। हैम्पशायर का ओपनिंग प्लेयर वर्सेस एसेक्स का बॉलर्स का मैच होगा। यहाँ पे मैडी विलर्स अगर खेलता है तो एक बहुत बड़ा रोल ले सकता है, बट अगर मैडी विलर्स नहीं खेलता है तो हैम्पशायर वुमेन स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। मैच हो, हो जाएगा क्या आपको सिक्सटी फोर्टी मैच होगा, सिक्सटी होगा हैम्पशायर के फॉर्म में, फोर्टी होगा एसेक्स के फॉर्म में। और अगर यही अगर मैडी विलर्स खेलते हैं तो मैच होगा बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी, क्योंकि मैडी विलर्स एक बहुत बड़ा नाम है डोमेस्टिक में तो ऑब्वियसली है, इंटरनेशनल पे भी है। तो उसके बाद इन दोनों में से किसी एक जो खेलना है आप पिक कर सकते हो। उसके बाद C Dean C Dean F I Morris, इन दोनों का जो बैटिंग ऑर्डर है, ये दोनों के दोनों ऑलराउंडर है। इन दोनों का जो बैटिंग ऑर्डर है ना, ये बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। देखिए एफ मोड मोरिस कभी कभी आगे आ सकता है, सी डीन पीछे आ सकता है। इन दोनों का बैटिंग ऑर्डर तीन से पाँच, तीन चार पाँच, सी सिचुएशन वाइज ये दोनों यही तीन पोजीशन पे बैटिंग करेंगे, ठीक है। और आपको साथ ही साथ बॉलिंग का भी कुछ ओवर्स ये करके देंगे, बहुत अच्छा पिक है ऑलराउंडर सेक्शन पे। उसके बाद ई विंडसर, मुझे ये प्लेयर उतना अच्छा नहीं लगा है स्पेशली। मैं देखिए लास्ट कोविड के लिए तो बहुत दिनों से मैच नहीं हो रहा है, बहुत पुराना रिकॉर्ड है, ठीक है। और उसका भी कुछ प्रैक्टिस वीडियोस है, बहुत ही प्रीमियम साइट से मुझे मिला है कुछ प्रैक्टिस का वीडियो। विंडसर मुझे अच्छा नहीं लगा है। अब GrandLeague में ट्राई करना है तो एक टीम से एक ही टीम पे ट्राई कर सकते हो। उसके बाद वाई ब्रो, भाई वाई ब्रो तो ब्रो है, चलो मत लेना इसको, ठीक है। थोड़ा सा नीचे बैटिंग करने आएंगे क्योंकि एस यूजेस उनका ओपोनेंट का जो विकेट कीपर है वो थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने ओपनिंग पे आएंगे, तो वाई ब्रो को मैं छोड़ रहा हूँ। अगर वुमेन मैच में ना विकेट कीपर का एक बहुत अच्छा रोल क्या रहता है, कैचिंग और स्टैंपिंग का। तो कैचिंग और स्टैंपिंग के वजह से आपको वाइब्रो पॉइंट दे सकता है। अगर HAMPSHIRE WOMEN पहले बैटिंग पहले बॉलिंग कर रहा है तो आप वाई वाइब्रो को ले सकते हो। कैचिंग और स्टैंपिंग का पॉइंट शायद ये आपको ओपोनेंट का विकेट कीपर से ज़्यादा दे, बट ओपोनेंट का विकेट कीपर एक अच्छा बैट्समैन है, ठीक है, इसलिए मैं इनको तो एसएल पे तो प्रेफर नहीं करूँगा। उसके बाद है ए मोनाघन, सबसे ज़्यादा सिलेक्शन परसेंटेज ऑलराउंडर सेक्शन में मोनाघन का। और मुझे अगर रीज़न पूछोगे तो भाई मुझे नहीं पता है क्यों इनका इतना सिलेक्शन परसेंटेज है, ठीक है। सिलेक्शन परसेंटेज है जो देख के लोग इनको सिलेक्ट किया है, बाकी दूसरे रिस्पेक्टेड यूट्यूबर्स इनको सिलेक्ट किया है, उनका बात कुछ अलग है, मैं नहीं जाऊंगा, I respect all that thing, but मेरे लिए तो ठीक है, ओके डन, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा। A Monaghan highest selection percentage allrounder section, अच्छा ओके। उसके बाद आता है आता हूँ कौन, सी टेलर। सी टेलर बहुत अच्छा बॉलर है, one of the best bowler है डोमेस्टिक सर्किट का, छोड़ना नहीं है, हर एक टीम पे लेना है। उसके बाद मैं आता हूँ ए डॉसी। ए डॉसी एक एवरेज बैट्समैन है, ठीक है, खेल भी सकता है नहीं भी खेल सकता है। अगर दोनों खेलेगा बाउचर एंड मिचेल मोर तो डाउसी तो नहीं खेलेगा। नॉर्मली इनका ग्राउंड पे कोई काम नहीं होता है, फील्डिंग करने के लिए आता है, और अगर सात विकेट आठ विकेट गिर गया तो ही आता है, मत लेना, छोड़ देना। उसके बाद F Truseler and G Lane, दोनों के दोनों अच्छा बॉलर है, ठीक है, ऐसा नहीं है मतलब आ, सिर्फ जी लेन का एक थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इसका थोड़ा सा पिटाई हो जाता है, ठीक है, इकोनॉमिकल, ज़्यादा इकोनॉमिकल तो ये है नहीं, बट दोनों के दोनों बॉलर अच्छा है। उसके बाद मैं आता हूँ एसेक्स वोमेन पे, तो वीडियो मैं जल्दी ख़त्म करने वाला हूँ, सात मिनट आठ मिनट हो चुका है ऑलरेडी, जितना जल्दी हो सकता है, बट इस मैच में ना इतना बोलने के लिए इतना कुछ है ना, और GrandLegue के लिए इतना अच्छा मैच है ना, हर एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, स्किप मत करना वीडियो को, और वीडियो को आप लाइक कर देना यार, आपका लाइक से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है, एंड कमेंट करके बताना ये मेहनत करके एक के बाद एक छोटा छोटा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, ठीक है, तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना आप। उसके बाद एसेक्स पे C Dalton, good batsman must pick. S Hughes अच्छा बैट्समैन है, पिक कर लेना, विकेट कीपर सेक्शन में तो सेफ है ये, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे के के स्पीड के कैस्टल, इन दोनों में से दोनों के दोनों अच्छा ऑलराउंडर है। नॉर्मल दो तीन ओवर का बॉलिंग, सारे यहाँ पे ना सारे बॉलर्स सारे कोई बॉल करते रहते हैं, दो तीन ओवर दो तीन ओवर, ऐसा नहीं है कोई बॉलर आपको चार ओवर कंफर्म करके देंगे, मेन बॉलर जब तक ना वो ना हो। ऑलराउंडर बहुत सारे हैं, सारे कोई बॉलिंग जानते हैं बैटिंग जानते हैं, तो थोड़ा बहुत हमको यहाँ पे चूज़ करना ही पड़ेगा के स्पीड के कैस्टल, क्योंकि सब ऑलराउंडर तो हम लोग ले नहीं सकते। उसके बाद के मीडूट, ये ये एक्चुअली बॉलर है, ठीक है, थोड़ा बहुत पिंच हिटिंग करना जानते हैं। पिंच हिटिंग मतलब आपको ऊपर आके भी थोड़ा हिट टाइप का करके जाता है, तो अच्छा बॉलर है, इनको आप, ये अच्छा बॉलर है बेसिकली, तो इनको आप ले सकते हो मीडूट को, ठीक है। उसके बाद ओलेन शॉ, यार ओलेन शॉ तो ये ओलेन शॉ नॉर्मल प्लेयर है, ज़्यादा कुछ नहीं है, छोड़ देना इनको, ठीक है, एक टीम में ट्राई कर सकते हो। एम्मा जोन्स अच्छा बॉलर है, अच्छा बॉलर है, बट चॉइस यहाँ पे है जो इनका जो ऊपर का जो बैटिंग ऑर्डर है ये स्ट्रॉन्ग है, तो कितना विकेट लेगा ये मुझे ये नहीं है, बट मेडन तो एक दो तो ले ही लेंगे, ठीक है। उसके बाद एच ब्राउन, एच ब्राउन को नॉर्मल है, ठीक है। जे वेस्ली अच्छा बॉलर है, यहाँ पे जे वेस्ली जी पुल, जी पुल तो बहुत ही अच्छा बॉलर है, दोनों के दोनों को आप ट्राई कर सकते हो। और बाकी जो यहाँ पे दो प्लेयर है, ई हॉसबोर्न एंड ई मैग्रोर, इन दोनों एक्चुअली बेंच का प्लेयर है, ठीक है। इनका सेकंड इलेवन जो है, सेकंड इलेवन का प्लेयर है, कल फर्स्ट इलेवन का मैच है, तो इन दोनों बेंच से खेल सकता है, तो आप ट्राई कर सकते हो। मैग्रोर का सेकेंड इलेवन के लिए रिकॉर्ड अच्छा है, पिछले का रिकॉर्ड अच्छा है। देखिए कोविड के लिए लास्ट एक दार दे, दे, डेढ़ साल से कोई खेला नहीं है, ठीक है, और ये कोई इंटरनेशनल खिलाड़ी है नहीं जो मैच प्रैक्टिस पे रहेंगे, डोमेस्टिक प्लेयर्स है, थोड़ा सा रिस्की प्लेयर्स है। मैच बहुत अच्छा हो सकता है आपके लिए GrandLeague के लिए। तो GrandLeague का टीम आपको कहाँ पे मिलेगा, यही Telegram Channel पे आपको मिल मतलब मिल जाएगा। कब मिलेगा, लाइनअप आने के बाद। फाइनल का जो टीम अपडेट होगा वो यहाँ पे रहेगा। हम लोग का रेगुलर का GrandLeague का टीम और GrandLeague का जो टिप्स है वो मैं दे चुका हूँ। टीम बनाना आपके ऊपर है, हम लोग का बहुत सारे यूजर्स टीम बनाते हैं। तो चलते हैं Dream11Team के ऊपर। Dream11 में मैं ऑलरेडी एक डेमो टीम क्रिएट करके रखा हूँ। यार ये सी वी सी को आप मत देखिए, सी वी सी मैंने ऐसे ही बना के रखा हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इस वीडियो पे मैं स्मॉल लीग का सी वी सी नहीं बता रहा हूँ। वो मैं अच्छा मैच है, जैकपॉट मैच है, तो ऑलमोस्ट ये मैं टेलीग्राम पे लाइनअप के बाद ही बताऊंगा। रिगार्डिंग द टॉस रिपोर्ट, कौन आपको टॉस रिपोर्ट हो सकता है। बाकी यहाँ पे आप क्या-क्या चेंजेस कर सकते हो। यहाँ पे आपको चेंजेस करने के लिए मैं बस सी वी सी हटाने के लिए ये चीज़ किया। अच्छा, चेंजेस आप क्या कर सकते हो, ए मोघन को छोड़ के F I Morris, E Jones, K Speed, ये तीनों के तीनों बहुत अच्छा प्लेयर है। जे गार्डनर ऑस्ट्रेलिया वाला गार्डनर नहीं है, ठीक है, तो इनको लेकर आप सोचना मत। ये तीन ऑलराउंडर बहुत अच्छा है, ठीक है, इस तीनों में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो, ठीक है, ये मेरा पर्सनल चॉइस है। और यहाँ पे अगर मैडी विलियर्स खेलता है, अगर नहीं खेलता है तो ही आप ट्राई कर पाओगे, खेलता है तो यही एक आपको टीम आपको मिल रहा है जहाँ पे मैं बाउचर को लिया हूँ। बाउचर के बदले में अगर दूसरा प्लेयर खेल रहा है तो आप उनको ले लेना।
इस पे मेरा ऑलमोस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन का जो ऑप्शन है वो मैं जनता का जो सिलेक्शन परसेंटेज है वो मुगन के साथ गया है। मुगन एक बहुत ही अच्छा, ये है जनता का कैप्टन वाइस कैप्टन जनता का है ये वाला, ठीक है। इस पे से तो मैडी विलर्स तो बहुत ही अच्छा चॉइस है, अगर खेलते हैं तो one of the my C option, ठीक है। कोई मतलब सोचना मत, मैडी विलर्स अगर खेलते हैं तो इनको तो आप टीम पे ले लेना। बट यहाँ पे मैं और आपको एक सीवीसी ऑप्शन पे मैं और जिसको मैं बताने वाला हूँ आपके लिए, ये वाला player C Dean, C Dean के कैस्टल, ये दोनों के दोनों ऑलराउंडर बहुत अच्छा हो सकता है आपके लिए, ठीक है। दोनों ही ऑलराउंडर बहुत अच्छा है तो आप इनको भी कर, कर सकते हो। S Hughes consistent batsman plus wicket keeping से आपको पॉइंट दे सकता है, तो बहुत डिफरेंशियल एक वाइस कैप्टन पिक आपके लिए हो सकता है। यहाँ पे सी टेलर, जी पूल, ये लोग भी बहुत अच्छा है। ये जो लेडी प्लेयर्स है बॉलर्स, ये भी आपके लिए GrandLeague का differential captain vice captain option बन सकता है। तो आज के लिए इस वीडियो पे इतना ही। बाकी मैं आयरलैंड वुमेन का भी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो वीडियो भी आप देख लेना। चैनल को like, subscribe and notification button on कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपलोड आपको यहाँ पे मिल जाए। टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना। Thank you, bye bye, all the best.